चौवन नंबर क्वेश्चन देखो क्या कहता है कि एक कंपनी अपने सेल्समैन को कुल बिक्री पर बारह प्रतिशत कमीशन देती है और पंद्रह हज़ार से ऊपर की बिक्री पर एक प्रतिशत बोनस देती है। अगर सेल्समैन अपना कमीशन काटने के बाद कंपनी में बावन हज़ार तीन सौ पचास रुपये जमा कराता है तो सेल्समैन द्वारा की गई कुल बिक्री ज्ञात कीजिए। ठीक है, इसमें दो कंडीशन है, क्या है कि पंद्रह हज़ार है और दूसरा क्या है कि पंद्रह हज़ार से ऊपर की बिक्री है और कुल बिक्री पर बारह प्रतिशत का कमीशन देती है और पंद्रह हज़ार से ऊपर की बिक्री पर एक प्रतिशत का बोनस। ठीक है, अब यहाँ पे अब क्या है, और ऐसा करने पर जो कंपनी में सेल्समैन अपना कमीशन काटने पर बावन हज़ार सॉरी बावन हज़ार तीन सौ पचास रुपये जमा करा देता है। मैं क्या करता हूँ, यहाँ कितना मिल रहा है, तेरह परसेंट कमीशन मिल रहा है टोटल, कितना, तेरह परसेंट। अब क्या करता हूँ, अपनी मर्जी से जो पहले पंद्रह हज़ार थे उन पर सेल्समैन को एक प्रतिशत का कमीशन दे देता हूँ। तो पंद्रह हज़ार का एक प्रतिशत निकाल लो, पंद्रह हज़ार का एक परसेंट निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, डेढ़ सौ। अब जो पहले पंद्रह हज़ार थे उस पर भी सेल्समैन को कितना, तेरह परसेंट कमीशन मिलने लगा। यानी हम कह सकते हैं कि जो पूरी बिक्री है उस पूरी बिक्री पर सेल्समैन को तेरह परसेंट कमीशन, और इस तेरह परसेंट को काटने के बाद जो कंपनी में वो जमा करा देता है, ठीक है, अपना कमीशन काटने के बाद। अब देखो कुल बिक्री है, कुल बिक्री पर अब देखो तेरह परसेंट है और कितना, डेढ़ सौ हमारी मर्जी से एक्स्ट्रा है तो डेढ़ सौ घटा दो भाई, डेढ़ सौ अपनी जेब में रखेगा ना भाई। पहले यहाँ तक बारह परसेंट लेता था, आगे तेरह परसेंट लेता था, मैंने एक परसेंट एक्स्ट्रा ले लिया, ठीक है। तो एक्स्ट्रा ले लिया का मतलब क्या है कि जो सेल्समैन है उसकी जेब में एक परसेंट एक्स्ट्रा चला गया, ठीक है। जीरो जीरो और दो दो और पाँच, ठीक है। अब क्या कुल बिक्री, अब कुल बिक्री का तेरह परसेंट, तेरह परसेंट तो जमा हो गया, तो सतासी परसेंट क्या है, तेरह परसेंट तो कमीशन काट दिया और जो सतासी परसेंट है वो कंपनी में जमा कर दिया। इसे कैलकुलेट करो, कैलकुलेट करेंगे देखो आ, तीन से देखो, तीन दूनी छः और तीन नाम सत्ताईस, और तीन से काटो, तीन एकम तीन, आ, बच गया दो बाईस, तीन सत्ते इक्कीस, तीन चौक बारह। अब उनतीस से काटो, उनतीस छः बार छः सौ, और कुल बिक्री कितनी हो जाएगी, छः सौ गुना में सौ यानी साठ हज़ार, ठीक है। तो सेल्समैन ने कुल कितनी बिक्री की है, साठ हज़ार, यानी ए जो ऑप्शन है वो बिल्कुल आपका सही उत्तर है।